Hello and welcome in my YouTube channel AllTapTutorials और आप हैं उसेंसर के साथ Guys यह हमारी CSS की हिंदी उर्दुसीरी चल रही है और आज हम पढ़ने वाले हैं Border Property Guys CSS की एक Property है Border Guys यह Border अकली Property नहीं है यह Group of Property है इसमें और भी बहुत सारी Properties है Border से Related ठीक है तो इसमें आज हम तीन Properties की बात करेंगे वह कौन-कौन सी है एक तो है Border Width दूसरी है Border Style और तीसरी है Border Color तो Guys हम इन तीनों Properties में जो जो Values होंगी उन सब को Discuss करेंगे इस ट्रिटरल में तो आईए शुरू करते हैं Welcome Back तो Guys मैंने एक HTML Document खोला हुआ है और इसमें मैंने CSS को भी लिंक किया हुआ है देखिए CSS है और इसका Result मैं यहां देखेंगा Google Chrome में तो आईए हम शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं वह इस्ट्रक्शर तयार कर लेता हूँ जहां से हम Border कर Practical सुझू करेंगे तो आईए हम इस्ट्रक्शर बना लेते हैं तो तो आईए हम इस्ट्रक्शर बनके तयार हो गया तो आईए शुरू करते हैं तो देखिए डॉट बॉक्स जो मैंने एक डिविजन बनाई थी उसके अंदर हम Border लगाते हैं तो यह सबसे पहले हम लगाते हैं देखिए Border और Border में हम लगाते हैं Style तो देखिए Border Style एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसके बगार Border बनी नहीं सकता Border Style के बगार Border बनाई नहीं सकते सबसे पहले हम Border Style लगाया है अब Border Style से हम देखो कोई भी हम इस्ट्रक्शर लगाए हैं जैसे मैंने अब Solid लगा देखिए खाली बॉर्डर का स्टाइल लगाते ही बॉर्डर बनके त्यार हो गया अब हम बॉर्डर की विट्स बता सकते हैं तो देखो मैं यहां पर त्यून लिख लेता हूँ अब मैं लिखता हूँ देखिए आप बॉर्डर और बॉर्डर की हम लिखते हैं डबलू आई डी टी एच width और देखिए border width लिखने के बाद हम यहाँ पर बता दें कितना हमें water चाहिए मुझे चाहिए 20 pixel या 10 pixel border मुझे 10 pixel border चाहिए तो देखे में 10 pixel border कर दिया इसके लगा हम border color बता सकते हैं तो देखे border color border और देखे यहाँ पर हमने दे दिया color तो यह 3 मैंने property लिखली them c behavior color में एक में बतायता हूं Green देखो बटर कलर ऐंक ग्रीण होगया तो ती नों प्रोपर्टि मैंने लिखिली है अब इन त्यूनों प्रोपर्टि जिस की अपने अपनी अलग अलग docket , docketAud刀 अगर कर देते हैं तो देखेjiset कर सकते हैं । गर поряд的 अब है मैं को करके बताइई चुका हूँ solid तो solid आप करेंगे तो देखिए इस तरह से solid आ जाएगा solid के बाद आप ढिखे हैं double कर सकते हैं double तो अगर आप double करते हैं तो देखे double water ब्रोडर बन जाएगा ठीक है इसके अब आप group कर सकते हैं ग्रोड 3D water банता है recover करें तो वो 3D water बनाता है देखिए 3D मतलब के उबरा हुआ बर्डर और 3D टाइप में अगर आप यहां पर इसको ग्रे कर दें या ब्लैक ही कर दें तो देखो कैसे नजर आएगा देखो ब्लैक अगर मैं ब्लैक कर दूं ब्लैक ना करके बाइडिफल्ट रहने दीजिए देखिए देखिए यहां पर आता है रिजिट तो रिजिट भी 3D बनाता है लेकिन वो अपोजिल बनाता है उल्टा बनाता है यह जो डार्क शेडो थी यह उपर आ रहे थी अभी नीचे आ रही ठीक है इसके लाब आप इंसेट होता है देखो इंसेट अगर आप करते है तो देखो यह होता है कि अंदर को दबा हुआ अगर आप इसका बार्डर का कलर हटा दें बाइटी फोट रहने दे दो इस तरह से और साफ न जराएगा अंदर को दबा हुआ ठीक है अगर आप कर देते हैं आउटसेट क्या होगा तो यह जो होगा आउटसेट यह बाहर पर हुआ कि solid, अब solid करने के बाद में, अब हम बात करेंगे, देखो, यहाँ पर भी 10 pixel कर रहा हूँ, 10 pixel, तो देखो, 10 pixel हो गया, यहाँ पर हम कोई भी color, जैसे मैंने red ले लिए है, तो देखो, red ले सकते हैं, इसके लावा, अब हम बात करते हैं, border width की value की, तो border width की value बहुत सारी है, देखी, यहाँ पर सबसे पहले है, देखे, thin, देखो, thin से क्या है, सबसे पतला border बनता है, जैसे की 1 pixel, तो यह 1, इसका अगर हम ना पें, size तो वो 1 pixel होता है, देखी, 1 pixel border भी इतना ही बड़ा होता है, जिसना thin, ठीक है, इसके लाबा होता है, देखो, thick, तो thick जो होता है, देखो, thick border, वो होता है, 4 pixel border, अगर आप यहाँ पर कर देखो, 4 pixel, तो 4 pixel border भी, same ही result देगा, ठीक है, तो इसके लाबा, एक कुसमें होता है, medium, तो medium by default होता है, अगर आप इसका width ना भी लगाए, तो भी वो border उतना ही बनता है, तो हम यहाँ पर medium कर देए, तो medium by default 2 pixel रहता है, 2 pixel का border देखिए, अब यहाँ पर 2 pixel भी लगाते हैं, तो 2 pixel से भी कोई फरक नहीं पढ़ने वाले, क्यों वो medium है, ठीक है, तो ऐसे आप कर सकते हैं, इसमें दो बार भी लगा सकते हैं, जैसे कि दो बार अगर आप लगाते हैं, माली जै आपने लगाया 5 pixel, पहले आपने लगाया 5 pixel, और सेकिंड में लगा दिया 10 pixel, तो देखो इसमें क्या होगा, top bottom और left right, अब यहाँ पर top bottom तो 5 pixel होगया, और 10 pixel left right होगया, हाँ पर 20 pixel करके देख लिए, और आप समझ में आ जाएगा, देखो 20 pixel, top bottom 5 pixel और left right 20 pixel, आप 4 बार लगा सकते हैं, चार बार लगाएंगे तो इनको चारो साइडों को आप अलग-अलग हंडल कर सकते हैं, जैसे 5 pixel, मैंने कर जैए 10 pixel, और उसके बाद मैं करता हूँ 20 pixel, और फिर मैं करता हूँ 40 pixel, देखो यह जो है, ऐसे बताया कि यह 10, 20, 40, मनना 5, 10, 20, 40, इस तरह से देखो यह border अपनी मर्जी से आप सेट कर सकते हैं, ऐसी आप color को भी adjust कर सकते हैं, color में आप अपनी मर्जी से कोई भी color डालें, माल लिए जैसे आपने red color डाला, तो red color सब में हो गया, अगर आप दो color डालते हैं, red and green, तो देखो green color डालते क्या होगा, top bottom red हो गया, और left right green हो गया, ठीक है, तो देखें, यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, सभी को 10 pixel कर दे रहा हूँ अभी मैं, यहाँ पर 10 pixel ऐसे से देखें, यहाँ पर मैं 10 pixel कर दिया, तो देखें, top bottom left right, अलग-अलग color होगा है, अब यहाँ पर आप 4 color डालें, चार कर डालेंगे, तो चारों को handle कर सकते हैं, red, green and blue, और फिर आपने कर दिया देखो, यले, तो देखो इस तरह से आप यूज कर सेंगे, red, green, blue, yellow, अलग-अलग color भी यूज कर सकते हैं, हर side का, तो इसमें आप अपनी मर्जिस से hexa code, या RGB, RGBA, पिक्सल, मुझे देखे 5 पिक्सल, 5 पिक्सल, और मैं दे दिया solid, solid 5 पिक्सल, और फिर आप दे दिया red, तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं, red, 5 पिक्सल, solid red, लेकिन इसमें अलग-अलग sides को handle नहीं कर सकते, यह एक साथ भी आप लिख सकते हैं border को, तो इस तरह से अभी उस करें, मैं इसमें चाहता हूँ के यह h1 में लगे, तो इसको border को भी यहां से हटा दे रहा हूँ, तो इसको भी हटा देता हूँ, देखे इस तरह से, और हम यहां पर h1 में dot box लगा कर, और देखे, h1 में हम handle करेंगे, h1 को हमने handle करना है, तो h1 में हमने दे दिया जी border left, border और हमने दे दिया जी left, border left, और border left देने के बाद हम देते हैं, 50 pixel, और देखे, solid, ऐसे solid, और 50 pixel solid और red हमने color दे दिया, इस तरह से red, तो देखो यह हमारा 50 pixel solid red, यहां पर padding, padding दे दी, मैंने क्या करना है, top से मुझे padding 0 चाहिए इसमें, 0 padding चाहिए टॉप से, और right से मुझे, इसमें 0 padding चाहिए, और bottom से भी मुझे 0 padding चाहिए, और left से 20 pixel padding चाहिए, देखो ऐसे 20 pixel, left से padding हो गए, और यहां पर मैं 50 के बजाए, 100 कर देता हम देखो, 100 तो 100 pixel इस तरह से, आप यूज़ कर सकते हैं, 100 pixel, 20 padding और इसके बाद ये, यूज़ कर रहा है, इसके बाद आप last में भी डाल सकते हैं, जो अगर आप चाहें, तो last में भी आप डाल सकते हैं, last में border left है, तो ऐसे border right कर सकते हैं, control C, और इसमें देखो, control V, और आप border left की बज़ाए, आप यहां पर कर दें, जी, right, right, जी, hd, right, और right में भी आप डाल सकते हैं, right में अपनी मर्जी से, जितना भी आप pixel करना चाहें, border right, आप ने कर दिया, 10 pixel, देखो, आप 10 pixel इस तरह से use कर सकते हैं, अब यह जो आप देख रहे हैं, पी, इसके left में अगर आप border डालना चाहें, चार्ट तरफ डालना चाहें, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, तो देखो, आप इसमें, यह border को मैं इसको copy कर रहा हूँ, control C, और इसके बाद में यहाँ पर control भी पेस्ट कर रहा हूँ, इसके बाद इसमें मैं paragraph ले ले लेता हूँ, देखो, यहाँ पर ऐसे paragraph, और paragraph में border left, और border left में ने कर दिया 5 pixel, solid, अब मैं यहाँ पर देता हूँ green, ऐसे green, ग्रीन देने के बाद में जो देखो, इसमें border right को हटा दे रहे हैं, यहाँ से border right आप ने हटा दिया, और padding हमने वो 20 pixel, 5 pixel जो भी देना था वो दे दिया, इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं, देखो, यहाँ पर जो right है, यह यह भी आप वटा सकते हैं, अगर आप वटाना चाहें, तो मैं इसको right को हटा रहा हूँ, देखो, यह ऐसे, प्रिमर्जी से आप जो भी यूज़ करना चाहें, तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं, border को जैसे मैंने यूज़ किया, तो गाज इस टूटूल बस इतना ही कैसा लगा आपको टूटूल अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें शेयर करें और गाईज अगर आपको कुछ कहना है कुछ बताना है तो प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताए गाईज अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबस्क्राइब करें और वैल आइकन को दवाना ना भूले गाईज मिलते हैं नेक्स टूटूल में तब तक के लिए टेक केर और बाई